सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम यानी RGHS में पति पत्नी प्रकरण, एक घर में दो कार्मिक, पेंशनर आदि का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और निर्देश साथ में आपको बताया जाएगा। इस वीडियो के अंतर्गत अगर एक कार्मिक अनमेरिड है तो वो RGHS में किस प्रकार लाभ ले। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में राज्य सरकार द्वारा योजना चालू की गई है राज्य सरकारी कर्मचारियों के लिए, जिसका नाम है RGHS यानी राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम। इसके तहत उन कर्मचारियों को शामिल किया गया है जो एक एक दो हज़ार चार यानी एक जनवरी 2004 से पहले लगे हुए हैं या एक जनवरी 2004 के बाद लगे हुए हैं। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि राज्य सरकार के समस्त कार्मिकों को इसके अंतर्गत शामिल कर लिया गया है। साथ ही इसके अंतर्गत पेंशनर को भी शामिल किया गया है, फैमिली पेंशनर को भी शामिल किया गया है, एमएलए है, जो भी है इसमें आप सभी जानते हैं कितनों को शामिल किया गया है। लेकिन कई तरह की समस्या हमारे सामने आती जाती है, जैसे पति पत्नी प्रकरण है, एक घर में दो कार्मिक है या एक भाई भाई है, जो कैसे रजिस्ट्रेशन करे। तो आज दोस्तों मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा। या कोई अनमेरिड है या कोई पेंशनर है, उसके साथ एक सरकारी कार्मिक लगा हुआ यानी उनके साथ ज्वाइन है, तो किस प्रकार रजिस्ट्रेशन करेंगे। दोस्तों ये वीडियो मैं आपकी हेल्प के लिए बना रहा हूँ। आगे विभागीय आदेश को ही प्रमुखता दें, क्योंकि विभागीय आदेश निरंतर आते रहते हैं, अपडेट चालू है। आप सभी जानते हैं कि RGHS के अंतर्गत अभी एक नया अपडेट और आया है, जिसके अंतर्गत कई ऑप्शन डाले गए हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये ऑप्शन पहले नहीं थे। आपको यहाँ पे देखिए, registered as a family pensioner, registered as a ministry MLA, edit registration या registered as a serving officer employee, ये सभी ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहले ये ऑप्शन एडिट रजिस्ट्रेशन का नहीं था और फैमिली पेंशनर का नहीं था, अब ये ऑप्शन डाल दिए गए हैं। तो निरंतर अपडेट होता रहता है ये पोर्टल, तो उसकी जानकारी भी आपको दे दी जाएगी। बात करते हैं आज के इस वीडियो की। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूंगा गाइडलाइन की, जो तो गाइडलाइन आई आ रखी है पेंशनर के लिए, साथ ही RGHS में जो सरकारी कार्मिक है उनके लिए। जो दोस्तों सरकारी कार्मिक के अंतर्गत RGHS के अंतर्गत अगर आप लाभ लेना चाहते हैं, आप सरकारी कर्मचारी है, तो आपके 25 वर्ष तक का पुत्र जो 6000 रुपये से कम कमाता हो या 6000 रुपये कमाता हो, वो आपके साथ आ सकता है। कर्मचारी के साथ उसके माता पिता भी आ सकते हैं, लेकिन पुत्र जिसकी शादी हो रखी है वो इसके अंतर्गत नहीं आएगा। उसके लिए आपको उसका जन आधार अलग बनवाना पड़ेगा, तभी आपका पुत्र और पुत्र वधू चिरंजीवी योजना में लाभ ले पाएंगे। साथ में अगर सरकारी कर्मचारी के माता पिता को लेना चाहते हैं तो मैं माता पिता की आय अगर छः हज़ार रुपये से कम है तो माता पिता आ सकते हैं। अगर माता पिता भी सरकारी कर्मचारी है तो उनको अपना कार्ड अलग बनवाना पड़ेगा, तो इस बात का विशेष ख्याल रखें।
अब बारी आती है दोस्तों पति पत्नी प्रकरण की। पति पत्नी प्रकरण है वो किस प्रकार रजिस्ट्रेशन करे, उसके लिए दोस्तों मैं आपको अब अभी प्रोसेस दिखाऊंगा। एक ही कार्ड से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, आपका एक कार्ड बन जाएगा। आपको अगर आप पति पत्नी दो अलग अलग डिपार्टमेंट में हैं फिर भी आपको इस योजना के तहत एक बार ही रजिस्ट्रेशन करना है और जन आधार कार्ड में एक बार ही रजिस्ट्रेशन हो सकता है एक जन आधार से, तो इसलिए विशेष ख्याल रखें, उसका भी मैं आपको बता दूंगा। साथ ही दोस्तों पेंशनर जो प्रकरण है, पेंशनर के लिए एक एक दो हज़ार चार से पूर्व जो रिटायर्ड हुए हैं उनके लिए है, उनका पीपीओ नंबर आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आप अपने डिपार्टमेंट में कांटेक्ट कीजिए, तो पीपीओ नंबर से आप वेरीफाई कर सकते हैं। साथ ही इस योजना में परिवार का अर्थ भी स्पष्ट कर दिया गया है कि RGHS में फैमिली का अर्थ क्या होता है कि अगर लाभार्थी यानी सरकारी कर्मचारी के पति और पत्नी तथा कर्मचारी पर आश्रित 25 वर्ष तक की दो संतान व माता पिता जो सामान्यतः कर्मचारी के पदस्थापन के स्थान पर रहते हो जिनकी मासिक आय छह हजार रुपये से कम हो तो सरकारी कर्मचारी के अंतर्गत आएंगे। अर्थात एक सरकारी कर्मचारी अपने साथ अपने माता पिता, पत्नी और बच्चों को, दो बच्चों को जिनकी उम्र 25 वर्ष या 25 वर्ष से कम हो, साथ में अगर यहाँ एक पुत्री का प्रकरण एक और है, अगर पुत्री अनमेरिड है तो आप इसमें शामिल कर सकते हैं, लेकिन पुत्र 25 वर्ष से ऊपर है या 25 वर्ष का है जो 6000 रुपये से ज़्यादा कमाता है तो वो आपके अंतर्गत नहीं आएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं हम ऑनलाइन प्रोसेस की। तो इसके लिए आप सभी जानते हैं हमें खोलनी होगी राज एसएसओ। राज एसएसओ खोलते ही दोस्तों आपके सामने सिंगल साइन ऑन का ये पोर्टल ओपन हो जाता है। यहाँ आपको अपने आईडी यानी आरजे की आईडी पासवर्ड डालकर ये जो कैप्चा नजर आ रहा है वो डालकर लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों एक बात क्लियर कर देता हूँ कि जिस कर्मचारियों के आरजे की आईडी बनी हुई है तो वो यहाँ आरजे की आईडी डालेंगे, जिनके आरजे की आईडी नहीं बनी हुई है वो सिटीजन ऐप पर भी जाकर कर सकते हैं। अर्थात सिटीजन इसके अंतर्गत ही है। यहाँ दो तरह की लॉगिन आईडी होती है, एक राज्य कर्मचारी के लिए एम्प्लॉय आईडी के रूप में सरकारी कर्मचारी के रूप में होती है, दूसरा जो आम जन है वो सिटीजन के रूप में रजिस्टर्ड यहाँ पे करता है। अगर आपकी आईडी नहीं बनी हुई है तो यहाँ से आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं, ये ऑप्शन नजर आ रहा है तो आप सिटीजन के तौर पर रजिस्ट्रेशन कराएं, वहाँ RGHS ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह के ऑप्शन खुल जाते हैं। अगर आप सरकारी कर्मचारी है तो आप गवर्नमेंट ऐप में ही जाएं और यहाँ पे RGHS का ये पोर्टल नज़र आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करें। अगर आप आम जन हैं और RGHS में लाभ लेना चाहते हैं, आपके पास आरजे की आईडी नहीं है, आरजे आईडी यानी कर्मचारी आईडी नहीं है, तो आप सिटीजन ऐप में जाकर, यहाँ नीचे आ रहा है सिटीजन ऐप, उसमें जाकर भी RGHS को क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह की इन्फॉर्मेशन खुलेगी, वो आप सेंड एनीवेयर कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपके सामने राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम का ये पोर्टल ऑन हो जाता है, जहां आपके सामने विभिन्न तरह के ऑप्शन खुल जाते हैं, जो आपके लिए सूटेबल हो उसके ऊपर क्लिक करें। अगर, अगर आप सर्विसमैन कर्मचारी है तो यहाँ पे देखिए register as a serving officer और एम्प्लॉय, यहाँ पे क्लिक करना है। Register as a family pensioner है, register as a minister MLA है और एडिट रजिस्ट्रेशन। फिलहाल एडिट रजिस्ट्रेशन के लिए अभी पोर्टल बंद है, आप रजिस्ट्रेशन को एडिट नहीं कर सकते हैं। तो मैं आप रजिस्टर करके दिखा देता हूँ।
तो साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले हमारे सामने ऑप्शन ऑन हो जाता है do you have Jan Aadhaar ID, Jan Aadhaar enrolment ID, तो आपको यहाँ से यस कर देना है। अगर आपके पास आईडी है तो, नहीं है तो नो कीजिए और आगे का प्रोसेस कीजिए। जन आधार आप नंबर आप ले सकते हैं नो करके। तो मेरे पास जन आधार आईडी है, मैंने डाल दी है और मैं कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं कंटिन्यू बटन पर क्लिक करूँगा तो हमारे सामने Jan Aadhaar family detail open हो जाती है। यहाँ पे दोस्तों मेरे सामने Jan Aadhaar family detail open हो चुकी है। मेरी फैमिली में जितने भी मेंबर है वो सारे आ चुके हैं। यहाँ पे मैं उसका नाम चेक कर लेता हूँ, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, ये मेंबर आईडी। अब यहाँ पे क्या करना है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है उसको टिक मार्क करना है। अब यहाँ पे पति पत्नी प्रकरण के अंतर्गत ध्यान में रखें कि आप पत्नी या फिर पति किसी को एक को भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान में रखें सिर्फ एक एम्प्लॉय को ही सेलेक्ट करना है, दो एम्प्लॉय सेलेक्ट नहीं होंगे, सिर्फ एक एम्प्लॉय। अगर आप भाई भाई है, एक ही फैमिली में, अनमेरिड है, यानी कुछ भी आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो भी है वो यहाँ से एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को चूज आपको कर लेना है। जैसे मैंने इसको एक चूज कर दिया है। चूज करने के बाद दोस्तों नीचे कंटिन्यू का बटन आ रहा है, आप इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने पर दोस्तों हमारे सामने जिसको हमने क्लिक किया है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के रूप में उसका नाम यहाँ पे शो हो जाएगा। उनकी कैटेगरी यहाँ से आपको चूज करनी है कि वो कब लगे हुए हैं, कौन सी सर्विस में है। उसके बाद एम्प्लॉय आईडी को वेरीफाई करना है तो एम्प्लॉय आईडी डालकर वेरीफाई आप कर दीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आपके सामने मोस्ट इंपोर्टेंट काम है वो अब आता है, जो ध्यान में रखें। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि define family with respect to selected government employee, यानी आप अपने परिवार में से उनको छांटें जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। तो आपको अगर पति पत्नी प्रकरण है तो यहाँ पे जैसे ये देखिए एक नाम है, यहाँ पे दोस्तों मेरे सामने जो डिटेल है उसमें से गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो जो है मैं उनको सेलेक्ट करूंगा। अगर पति पत्नी प्रकरण है या गवर्नमेंट एम्प्लॉय है कोई भी आपके परिवार में से, या कोई पेंशनर है तो पेंशनर के लिए भी ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे देखिए is government employee is pensioner, जो भी है वो आपको इसमें से ही सेलेक्ट करना है। नीचे अपने आप ऑटोमेटिक ही नाम शो हो जाएंगे कौन कौन इसके अंतर्गत आते आएगा। अब जैसे जब पति पत्नी प्रकरण होता है तो मैं आपको दिखा देता हूं कि जैसे पति का तो हमने यहाँ से चूज कर ही लिया है पहले ही एम्प्लॉय आईडी डालकर। अब यहाँ से पत्नी को भी चूज कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ से हम रिलेशनशिप सेलेक्ट करेंगे, स्पाउस और जो बेटा है, जो बेटी है या पुत्र पुत्री को सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ से उनकी मैरिटल स्टेटस है वो सेलेक्ट करेंगे और इनकम सेलेक्ट करेंगे। ध्यान में रखें देखें दोस्तों, मैरिटल स्टेटस के अंतर्गत अगर अनमेरिड पुत्री है या अनमेरिड पुत्र है और 25 वर्ष से कम या 25 वर्ष तक है तो आएंगे, अन्यथा नहीं आएंगे। तो इस बात का ख्याल रखें, उनकी इनकम भी सेलेक्ट करें। पुत्री अगर 25 वर्ष से ऊपर है, अनमेरिड है तो वो पिता के साथ आ सकती है। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। तो ध्यान में रखें यहाँ is is government employee is pensioner अगर कोई है तो इसके ऊपर टिक करें और कंटिन्यू बटन पे क्लिक करें। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एम्प्लॉय आईडी वेरीफाई के लिए ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आपके परिवार में कोई और भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे देखिए please select the category of government and provide employee ID. तो यहाँ से उसकी जिसको आपने सेलेक्ट किया है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के रूप में उसकी यहाँ पे कैटेगरी चूज करनी है, एम्प्लॉय आईडी डालनी है और वेरीफाई बटन के ऊपर क्लिक कर देना है।
साथियों मैं आपको दोबारा एक बार दिखा देता हूं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को विशेष क्या ध्यान रखें, पति पत्नी प्रकरण है तो, तो यहाँ पे देखिए मैंने टिक मार्क कर दिया है, ये पहले से हमने सेलेक्ट कर रखा है, ये मैंने टिक मार्क कर दिया कि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। अब मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दूंगा तो हमारे सामने ये तो ऑप्शन आ जाएगा जो मैंने फिलहाल अभी बताया ही है। यहाँ से कैटेगरी, यहाँ से एम्प्लॉय आईडी आपको वेरीफाई कर लेनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज ओपन हो जाएगा, यूजर वेरीफाई सक्सेसफुली, यानी जिस यूजर को आपने सेलेक्ट किया है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के रूप में वो सेलेक्ट सक्सेसफुल आपके साथ हो चुका है। आप इसको क्लोज कर दीजिए। तो दोस्तों देखिए इन परिवार में जितने भी सदस्य थे वो सारे शामिल हो चुके हैं। यहाँ RGHS card family eligible member for RGHS category seven, यानी यहाँ पे देखिए जो भी मेंबर थे वो सारे सेलेक्ट हो गए हैं। नेम, जो नेम, ये पत्नी का नेम, बच्चे दोनों वो सारे सेलेक्ट है। अब यहाँ पे अगर किसी का नाम नहीं आता है तो आप वापस आपको ऊपर चलना है, फाइनल सबमिट यहाँ से नहीं करना है। हो सकता है आप में किसी न किसी की कोई कमी रह गई हो। तो ऊपर की तरफ चलेंगे तो ऊपर की तरफ यहाँ से आपको रिलेशनशिप चेक करनी है, आपसे सेलेक्ट की या नहीं की, मैरिटल स्टेटस और इनकम, ये सभी सेलेक्ट करके बाद कंटिन्यू करें तो आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोबारा यही पेज आएगा और आपको पता चल जाएगा कि कितने मेंबर आपके साथ सेलेक्ट हुए हैं, तो ही आपको फाइनल सबमिट करना है। उसके बाद जैसे दोस्तों ये पूर्ण रूप से कंप्लीट है तो मैं यहाँ पे टिक मार्क करके सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास मैसेज आ गया है, यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर्ड. मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने आपको करके दिखा लिया पति पत्नी प्रकरण है या ये घर में दो एम्प्लॉई है, दो भाई भाई है, वो आपको किस प्रकार रजिस्ट्रेशन करना है। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।